सो नमस्का दोस्तों एक बार फीज से आपका बदबद स्वागत है आपके अपने यूटुब चेनल यसरा सलूसंस में मैं हूँ आपका दोश टेक्निकल मुकेश तो दोस्तों हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए एक और ग्रेट और शांदार वीडियो लेक्या तो जेहा दोस्तों आज का हमारा वीडियो बहुत ही अल्टिमेट और खास होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में आप से मैं शेर कर नज़ा रहा हूँ आशी ट्रीक जिसमें आप अपनी इंटरनेट इस्पिट को बूश्ट कर पाएंगे साथी साथ अपनी ब्राउजिंग यानि की इंटरनेट सर्विस पोवाइडर से हाइट कर पाएंगे वो भी बिना किसी VPN एप्लिकेशन को इंस्टोल किये बिना तो इसके लिए आपके पास Android का लेटेस्ट वर्जन पाई या हायर वर्जन होना जरूरी है तो यहाँ पर हम प्रावेट DNS का यूज करके हमारी इ ISP से हम हाइट करेंगे तो इसके लिए simply आपको अपनी Android डिवाइस में settings को open करना है तो यहाँ देख लीजिए यह settings से simply आप इसे open कीजिए तो आपके सामने settings का page open हो जाएगा यहाँ पर जो अलग-अलग model में अलग-अलग settings हो सकती है ठीक है तो यहाँ पर आपको simply open करना है connections तो आपके इसमें networks and internet के नाम से settings हो सकती है तो मैं connections पे tape करके इसे open कर लेता हूँ तो यहाँ पर connections का page open हो गया है इसमें आपको सबसे नीचे चले आना है और यहाँ पर आपको more connections settings पे tape करना है तो आपके सामने more connections settings का page open हो जाएगा यहाँ पर तीन option आप देख पारे होंग printing vpn private dns तो simply आपको private dns पर tape करना है अब यहाँ पर तीन option दे रखें of automatic private dns provider hostname simply third वाले option को आपको choose करना है यह by default होगा तो by default को आपको erase करना है यहाँ से और simply आपको type करना है one dot फिर one dot फिर इसके बाद आपको type करना है one dot फिर इसके बाद one type करना है और dot लगाना आपको और simply इसके बाद आपको लिखना है यहाँ पर cloud flare cloud flare के बाद आपको यहाँ एक dash लगाना है देश लगाने के बाद simply आपको यहाँ लिखना है dns ठीक है तो DNS आपको यहां टाइप करना है और इसके बाद .com लिखना आपको तो .com लिखेंगे इतना आपको टाइप करना है simply तो यह जो DNA से Cloudflare का इसे save कर लेना आप तो दोस्तो हमारा यहां Cloudflare DNA से वो save हो चुका है 1.1.1.1.1.Cloudflare अब आपको simply इसे test करना है कि really यह work कर रहा या नहीं हमें इसे verify भी करना है तो simply आपको इसे verify करने के लिए किसी भी एक browser को आप open कर सकते तो मैं यहां Chrome browser का ही use कर रहा हूँ तो आपको simply अपना browser open करना है और browser की add is bar में आपको simply एक code type करना है जिससे आप यह पता कर पाएंगे कि आपका DNS really work कर रहा या नहीं तो यहां आपको type करना है one dot one dot फिस के बाद आपको type करना one फिस के बाद dot फिस के बाद one type करना है तो यहां one type करने के बाद आपको लगा देना है slash तो यहाँ one type करने के बाद यहाँ हम slash लगाएंगे इसके बाद आपको लिखना है simply help तो help लिखने के बाद आपको simply go कर देना है और यहाँ पर everything yes yes होना चीए second वाले को छोड़ कर ठीक है तो यहाँ देख लीजिए connected to 1.1. ठीक है यह yes है यह using dns or tls तो यह सारे connected है यहाँ इस प्रकार से हम verify कर चुके हैं कि हमारा जो dns वो work कर रहा है cloud flare का तो दोस्तो आप इस प्रकार से अपनी internet speed को boost कर पाएंगे और browsing history को अपने ISP से height कर पाएंगे तो दोस्तो मैं आज सा करता हूँ कि आपको मेरा आज का वीडियो पसनाया होगा दोस्तो वीडियो पसनाया तो like करके जाना और अभी तक हमारे चैनल को subscribe निक्या तो subscribe कर लेना शो नमस्कार दोस्तो आपका दिन सूभ हो once again thank you for watching my YouTube channel Yes Raj Solutions